नमस्कार, capital TV breaking news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर महाराष्ट्र की सियासत से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं। Uddhav Thackeray एक के बाद एक बड़ी मुसीबत में फंसते नजर आ रहे हैं। कल देर रात Eknath Shinde ने एक अहम बैठक बुलाई थी। दरअसल ये बैठक राष्ट्रपति चुनाव के सिलसिले में रखी गई थी, पर Uddhav Thackeray के 15 सांसद इस बैठक में मौजूद थे। और एक बड़ी जानकारी आपको ये दें, आज NDA की उम्मीदवार Draupadi Murmu खुद Mumbai पहुंच रही है, उद्धव गुट के विधायकों के साथ मुलाकात करेगी, पर इस बैठक से Uddhav Thackeray को अलग रखा गया है। इस बड़ी खबर के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कल की बैठक में क्या कुछ हुआ, Eknath Shinde ने जो बैठक बुलाई थी?
देखिए, ये जो खबर आई है बहुत ही एक्सक्लूसिव और कई सारे मीडिया वालों को ये मालूम तक नहीं है कि कल देर रात Eknath Shinde के घर 15 शिवसेना के सांसद वहां मौजूद थे। अब बताया तो ये जा रहा है कि राष्ट्रपति उम्मीदवार Draupadi Murmu से क्या मिला, मिलना है, क्या जुलना। जैसे आज Draupadi Murmu वहां पहुंच रही हैं और करीब 250 के आसपास सांसद और लेजिस्लेटर, जिसमें विधायक और विधान परिषद के सदस्य, ये तमाम लोग Draupadi Murmu से मुलाकात करेंगे। मैं इस खबर पे आऊंगा, लेकिन ये जो खबर आई है कि Eknath Shinde के घर में देर रात मीटिंग हुई है, ये एक सनसनीखेज खबर है। और शिवसेना, Uddhav Thackeray, Sanjay Raut, इनका जो गुट है उनके लिए खलबली पैदा करने वाली खबर है, क्योंकि ये पहले से ही कयास लगाए जा रहे हैं कि कई सारे सांसद Uddhav Thackeray को छोड़कर वो Eknath Shinde के साथ आ रहे हैं। अभी एक मीटिंग हुई दिल्ली के अंदर, जहां तमाम NDA के जो की जो पार्टियां हैं उनको बुलाया गया था। किस संदर्भ में? तो राष्ट्रपति चुनाव को लेकर के। उसमें Uddhav Thackeray को नहीं बुलाया गया, Eknath Shinde की तरफ से उनके जो प्रवक्ता हैं वो यहाँ पे शामिल हुए थे। वो तो खुद नहीं आए, लेकिन उनका एक रिप्रेजेंटेटिव इस मीटिंग में शामिल था। मतलब ये कि भारतीय जनता पार्टी ने ये तय कर लिया है कि Uddhav Thackeray को साइडलाइन कर देना है, उनको रिकॉग्नाइज ही नहीं करना है कि वो कोई एक पार्टी है। पार्टी शिवसेना ओरिजिनल वो Eknath Shinde के साथ है और यही स्ट्रेटजी अब महाराष्ट्र के अंदर वो साफ-साफ दिख रही है। 15 सांसद का मतलब ये हुआ कि जिस हिसाब से महाराष्ट्र के अंदर विधायकों ने टू थर्ड से ज्यादा उन लोगों ने बगावत किया और एक अलग पहचान बना करके एक अलग पार्टी और ओरिजिनल पार्टी का क्लेम वो कर रहे हैं। Similar situation is going to be created in Lok Sabha. अब संसद के अंदर 15 के 15 टोटल 22 हैं इनके पास, 4 इनके पास विधान, आ, राज्यसभा में और लोकसभा में बाकी के हैं। और लोकसभा के 15-15 सांसद अगर Eknath Shinde के साथ हैं तो ये समझ लीजिए कि बगावत का बुगल जो है वो शिवसेना के सांसदों ने फूंक दिया है। अदरवाइज जिस तरह की तलखियां हैं, जिस तरीके से Uddhav Thackeray लगातार Eknath Shinde को कभी ऑटो ड्राइवर तो कभी कुछ कभी कुछ उन पे हमलावर हैं, गद्दार कह रहे हैं, उनको बाकायदा क्या-क्या नहीं कहा जा रहा। ऐसे में अगर ये सांसद Eknath Shinde के घर पहुंचते हैं, इसका मतलब है बगावत ऑलरेडी अनाउंस कर दिया गया है कि ये लोग Uddhav Thackeray को छोड़ के जाने वाले हैं। तो ये एक बड़ी खबर, सनसनीखेज खबर कि Eknath Shinde बाकायदा इन्होंने शिवसेना के ऊपर पूरी तरीके से कब्जा करने में वो सफल हो जाएंगे, इसकी रणनीति पूरी क्लियर हो गई है।
लेकिन ये वही सारे सांसद हैं जिन्होंने Uddhav Thackeray के सामने ये प्रस्ताव रखा था कि वो NDA उम्मीदवार को समर्थन देना चाहते हैं और उनके सांसदों की बात मानते हुए बगावत के डर से Uddhav Thackeray ने उनकी बात भी मान ली और NDA उम्मीदवार को समर्थन देने का ऐलान भी कर दिया। उसके बाद ये अलग से बैठक क्यों?
देखिए, ये अलग से बैठक इसलिए क्योंकि Eknath Shinde बार बार ये कह रहे हैं कि ओरिजिनल शिवसेना मैं हूं, जो Eknath Shinde के साथ है वही ओरिजिनल शिवसेना है। और Eknath Shinde ने अपने गुट की तरफ से Draupadi Murmu को, NDA के उम्मीदवार को अपना समर्थन दिया है। अब सवाल यह है कि किसके समर्थन, किसका विप चलेगा, ये वही पुराने सवाल उठ रहे हैं जो सवाल विधायकों के बगावत के वक्त उठा था। अब अगर सांसद Eknath Shinde के साथ नजर आ रहे हैं, क्योंकि आप ये समझिए Draupadi Murmu जब वहां पहुंचेंगी, वहां Uddhav Thackeray को इनवाइट नहीं किया गया।
क्यों नहीं किया गया?
ये इसलिए नहीं किया गया, ये फैसला अमित शाह, नरेंद्र मोदी, जेपी नड्डा के स्तर पे हुआ होगा कि आप हर किसी से जाके जा सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, लेकिन Uddhav Thackeray से किसी तरह की कोई बातचीत नहीं होगी। ये फैसला Eknath Shinde या devendra fadnavis नहीं कर सकते, ये फैसला अमित शाह के स्तर पे हुआ होगा। और इसलिए हुआ होगा क्योंकि अभी भी देखिए रस्सी जल गई लेकिन उसका जो बल है वो गया नहीं है। वो क्यों नहीं गया? क्योंकि Sanjay Raut ने कहा कि हमें तो इनविटेशन नहीं दिया गया है, हमें नहीं बुलाया गया। भाई आपको क्यों बुलाएगा? आपके साथ है क्या? आपके साथ कौन है? कोई नहीं है। और दूसरे सेंटेंस में वो कहते हैं कि अगर राष्ट्रपति उम्मीदवार Draupadi Murmu मातोश्री आकर के मुलाकात करती हैं तो उनका स्वागत है। भाई मातोश्री कोई नहीं जा रहा, पूरा झगड़ा ही इसी बात के लिए है कि आपने अमित शाह को चार चार बार मातोश्री बुला करके आपने इंसल्ट किया उसका, उसी का तो बदला लिया जा रहा है। लेकिन अभी भी आपको ये बात समझ में नहीं आ रही, राष्ट्रपति की उम्मीदवार नहीं है वो, already she is a declared candidate, वो तो बाकी फॉर्मेलिटीज हो रही है। वो कोई भी पॉलिटिकल साइंस का कोई भी बच्चा भी जान जानकार होगा उसको मालूम है कि कितनी संख्या NDA के साथ है, कितनी संख्या यशवंत सिन्हा के साथ है। जिन लोगों ने बगल में यशवंत सिन्हा के साथ फोटो खिंचा करके नॉमिनेशन में वहां पे थे, वो पार्टियां ऑलरेडी Draupadi Murmu को समर्थन दे चुकी है। ये ख्वाबों की दुनिया में रहने वाले लोग जो विपक्षी एकता की बात कर रहे थे वो तो चकनाचूर हो गया, और आप ये कह रहे हो कि Draupadi Murmu वो पहुंचे मातोश्री तो वो जाएगी नहीं, और सिर्फ जाएंगी ही नहीं बल्कि Uddhav Thackeray को इस पूरी चीज से बाहर रखा गया है। मतलब ये राहुल गांधी की स्थिति हो गई। कैसे? दिल्ली में जब केजरीवाल चुनाव जीता उसके पास बहुमत नहीं था, वो टेलीविजन पर आके कह रहा है कि हमको कांग्रेस से समर्थन नहीं चाहिए, और राहुल गांधी चीख चीख के कह रहे थे भाई बीजेपी को दूर रखने के लिए हम समर्थन अपने आप से देने के लिए तैयार हैं। क्या हाल हुआ? हाल यही हुआ कि दिल्ली में कांग्रेस पार्टी विलुप्त हो गई, खत्म हो गई, अब है ही नहीं, कहीं नजर ही नहीं आती। तो आप अपने इंटरनल कंट्राडिक्शंस को टैकल करने के लिए आपने Draupadi Murmu को आपने समर्थन तो दे दिया, लेकिन उस समर्थन का कोई धन्यवाद देने वाला भी नहीं है। या आप समझिए कितना बड़ा ये मजाक है कि आप घोषणा कर रहे हो कि हम समर्थन दे रहे हैं, आपको धन्यवाद भी कोई नहीं दे रहा, कोई पूछ नहीं रहा, मीटिंग हो रही है, तमाम विधायकों से मिलेंगी, वो विधान परिषद के सदस्यों से मिलेंगी, सांसदों से मिलेंगी, लेकिन Uddhav Thackeray, Sanjay Raut और जो उद्धव गुट के लोग हैं उनसे उनकी मुलाकात नहीं होने वाली।
लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि जो मीटिंग होनी है उसमें उद्धव गुट और Uddhav Thackeray के साथ कोई अनबन ना हो, इसलिए जानबूझ के दूर रखा जा रहा है।
देखिए ये मीडिया का प्रोपेगेंडा है भाई, ये मीडिया का प्रोपेगेंडा है। गुट में वहां पे क्या होगा, वो एयरपोर्ट के पास एक होटल में तमाम लोगों से मिल रही हैं। भाई समय आप अलग कर दो, भाई सारे लोग एक साथ तो मिलेंगे नहीं, दिन भर का कार्यक्रम है। तो आप अगर इस तरह का इनविटेशन होता तो इतना तो नहीं है कि आप किसी को आप ग्यारह बजे बुला लो, बारह बजे बुला लो, किसी को शाम पाँच बजे बुला लो, मामला खत्म हो जाएगा। ये कहना कि अंदर गुट वहाँ पे मारपीट शुरू हो जाएगी, ये बेकार की बातें हैं। ये जब विधानसभा के अंदर जब स्पीकर का चुनाव हो रहा था तब दोनों गुट आमने सामने नहीं थे, एक जगह बैठे हुए नहीं थे। जब वहां पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का जो चल रहा था, जब Eknath Shinde अपनी बहुमत साबित कर रहे थे, तब ये दोनों गुट एक साथ नहीं थे। जब पार्लियामेंट जब होगा उन्नीस तारीख से, तो वो वहां क्या एक साथ नजर नहीं आएंगे? ये बेकार की बातें हैं। दरअसल अमित शाह की ये पूरी स्ट्रेटजी है कि जिस हिसाब से आपने भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह को नीचा दिखाने की कोशिश की, उसका चुन चुन के बदला लिया जा रहा है। Uddhav Thackeray की पूरी जो राजनीति है उसको ये लोग उसके ऊपर बुलडोजर चलाने का काम कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें हो रही हैं। और मैं आपको एक और खबर दे दूं, भारतीय जनता पार्टी तो बुलडोजर चला ही रही है, कांग्रेस ने भी आज एक नया मोर्चा खोल दिया। मिलिंद देवरा ने एक चिट्ठी लिख दी, किसको? Eknath Shinde को। भाई लिखना भी है, <laughs> आप देखिए, आप अभी अलायंस में हैं, अभी तक जो है वैसे तो मृत प्राय हो ही चुका है ये एमवीए, ये अघाड़ी, ये तो खत्म हो चुका है, लेकिन इसकी घोषणा नहीं हुई है, सर्टिफिकेट अभी नहीं आया है बाहर, फॉर्मल अनाउंसमेंट नहीं है। लेकिन इसके बावजूद मिलिंद देवरा जो राहुल गांधी के बड़े करीब बताए जाते हैं, वो चिट्ठी लिख रहे हैं सार्वजनिक, चोरी चोरी चुपके चुपके नहीं, सोशल मीडिया में वो चिट्ठी लिख रहे हैं किसको? Eknath Shinde और devendra fadnavis को। और ये आरोप लगा रहे हैं कि जो Uddhav Thackeray की जो शिवसेना थी, ये इन्होंने जो बीएमसी के अंदर ये जो वार्ड्स का जो परिसीमन किया, वो जो अलग-अलग वार्ड्स बनाए, वो इलीगल है, वो उसमें बदलाव करने की आवश्यकता है। तो devendra fadnavis ने कहा कि हाँ, आपकी भावना का हम सम्मान करते हुए जल्द इसमें कुछ परिवर्तन करेंगे। तो कांग्रेस पार्टी भी जो है आपको डिच कर रही है। तो फिर चारों तरफ से बड़ी दिक्कत जो है उसका सामना करना पड़ रहा है। राजनीति में दम बड़े बड़े लीडर्स का नहीं चला। Uddhav Thackeray कहाँ के हैं? आपने बना बनाया, जिसको कह सकते हैं कि सिर्फ मुख्यमंत्री बनना है, इसके लिए आपने अपनी पार्टी को तबाह और बर्बाद कर दिया। यही इस पूरी कहानी का सार नजर आ रहा है। Eknath Shinde की घर पे रात के अंधेरे में पंद्रह-पंद्रह सांसदों का उपस्थित होना इस बात की गारंटी है कि Uddhav Thackeray के पास न ये शिवसेना रहेगी, न ही वो सिंबल रहेगा। ये सब कुछ Eknath Shinde Uddhav Thackeray से छीन के लेके चले जाएंगे।
शुक्रिया अपडेट के लिए।
धन्यवाद।
तो Uddhav Thackeray को एक और बड़ा झटका, जिस तरह से Eknath Shinde बार-बार ये कहते नजर आते थे कि उनके साथ उनके संपर्क में कई सांसद हैं, उस बात पे मोहर लग चुकी है, क्योंकि कल देर रात एक अहम मीटिंग हुई। मीटिंग में Uddhav Thackeray के 15 सांसद मौजूद थे, जो उद्धव के लिए एक बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। भले ही बहाना राष्ट्रपति चुनाव का हो, लेकिन ये झटका Uddhav Thackeray के लिए बहुत भारी पड़ने वाला है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.